दोस्तों अगर आपका पपी डिवार्मिंग के लिए तैयार नहीं है और आपने उसकी डिवार्मिंग करवा दी तो समझ लीजिए बहुत बड़ी मुसिबत में वो फस सकता है और कई बार कई पपी इसकी जान भी चली जाती है गलस समय डिवार्मिंग होने की वज़े से तो मैं आपको जानकरी दूँगा कि आपका पप्पी डिवार्मिंग के लिए तयार है या नहीं है। अगर आप डिवार्मिंग बिना तयारी के करवा देते हैं तो भाई मुसिबत हो सकती है। तयारी में अगर पहली प्रमुक बात में करूँ तो वो यह है कि क्या आपका पप्पी एक महीने से कम कम का है पंदरा दिन से लेकर के और एक महीने के बीच जो है उसकी आँके खुलती है उससे लेकर के और एक महीने के बीच उसकी उम्र जब रहती है उस समय उसकी डिवार्म होना जरूरी होता है उस समय वो डिवार्मिंग के लिए तयार रहता है अब हम क्या करते हैं उस समय गलती कर देते हैं डिवार्मिंग करवाते नहीं है एक महीना बीता दो महीने बीते और जो ही तीन महीने अगर बिना डिवार्मिंग के बीग जाते हैं तो उसके पेट में जो अपने नजदी की वैट की सला लेनी पड़ेगी, उसके बाद एक्सेय करवा करके फिर डिवार्मिंग करवाई जाएगी, अगर बड़े कीडे हैं तो डिवार्मिंग नहीं हो सकती, अगर डिवार्मिंग होई तो उस पपी की जान भी जा सकती है, इसलिए प्लीज पहली जो करवा सकते हैं, कोई प्रब्लम नहीं है, और अगर प्रोपर सेडियूल फोलो करें, तो हमारे इसी चैनल पर आपको सेडियूल का भी वीडियो मिल जाएगा, तो ये काम आप कीजिए, उसी समय आपका पपी तयार रहता है, ये विसे जान रखिए, नमर टू, अगर आपके स्ट्रेस में चला जाता है, क्योंकि डिवार्मिंग जब भी करवाते हैं, माने या ना माने, डिवार्मिंग की वज़े से पपी स्ट्रेस में जरूर जाता है, तो वो फिर स्ट्रेस में चला जाता है, तनाव में चला जाता है, और कई बार उस बिमारी से तो बस सकता था, लेकिन फिर deworming होने की वज़े से फिर वो नहीं बस पाता है उसकी बहुत हो जाती है तो इसलिए प्लीज उस समय जब उल्टी है दस्त है और साथ में बुखार है उस समय वो कत्त ही deworming के लिए तैयार नहीं है हाँ अगर सिर्फ उल्टी दस्त हो रही है तो ऐसी कंडिशन में अगर पसुची के सक तै करें तो भाई उसकी deworming करवाई जा साथ है यह matter है इसके अलवा तीसरा matter यह है कि जब भी आप किसी भी पपी की वैक्सीन करते है और वैक्सीन से अगर आपने 5-7 दिन पहले deworming करवा दी तब तो बेश्ट है लेकिन आपने वैक्सीन से पहले deworming करवाई नहीं और बाद में आप deworming करवाने की सोच रहे है तो आपका पपी deworming के लिए तयार नहीं है वैक्सीन के कम से कम 15 दिन आपको यहीं पिताने है उसके बाद उसके deworming करवानी है 15 दिन तक वो deworming के लिए एग्री नहीं है इसके अलवा रोज की अगर हम बात करें तो जब भी आप deworming की कोई भी दवा देना चाते है तो दवा जिस समय देंगे उस समय विसेज धान के लिए आपका पपी तैयार नहीं है अगर पपी 10 किलो से कम है चोटा है तो उस स्टेज में आपको लिक्विड डिवार्मर का इस्तेमाल करवाना पड़ेगा यह विसेज धान रखेगा इसके अलावा अगर हम अगली बात करें तो वो यह है कि अगर आपके पपी की पिछ इससे डिवार्मिंग के लिए तैयार नहीं है और अगर इसकी उमर तीन महीने से जादा हो गई है तो कम से कम डेड़ महीना जादा से जादा तीन महीना इसके बीच में आपको डिवार्मिंग करवानी पड़ेगी उससे पहले वो डिवार्मिंग के लिए तैयार नहीं है य